हेलो स्टूडेंट, आज हम chapter number three India's internal challenges इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। First write briefly first which demands are put forward through the Anandpur Sahib resolution by the Akali Dal. ये आंसर पेज नंबर टेन पर है। ये देखिए paragraph the unrest in Punjab, इधर आ जाइए थर्ड लाइन पे, इन 1973, यहाँ से आपको लिखना है यहाँ तक 1977 तक। ये आपका 1.1 पहला answer. Second, what can we do to end communalism, ये आंसर पेज नंबर 13 पर है। ये पैराग्राफ देखो ट्रस्ट वाला, इधर आ जाओ, वी शुड मिक्स, यहाँ से लिखना है आपको, यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक लिखना है, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक आप लिखेंगे, ये आंसर है आपका 1.2 का। इधर कैंसिल किया है पर आप कैंसिल नहीं करेंगे, एक एक फुल स्टॉप तक आप एक एक पॉइंट बनाकर आंसर लिख सकते हैं। 1.2 का आंसर, ये पिंक कलर की मार्किंग है, यहाँ से लेके यहाँ तक। Third, when does third when does regionalism become strong, ये आंसर पेज नंबर 13 पर है। ये पैराग्राफ देखो पेज नंबर 13 पर, रीजनलिज्म यहाँ से लिखेंगे आप यहाँ तक, बैकवर्ड स्टेट, यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज कर लो, यहाँ से लेके यहाँ तक आपका आंसर है 1.3 का। Second, explain the following concept in your own words. Communalism, ये आंसर लिखिए। रीजनलिज्म, ये आंसर लिखेंगे आप। Third, give reason. First, it become necessary to carry out the operation blue star, ये आंसर पेज नंबर 10 पर है। ये पैराग्राफ देख लो, operation blue star, fourth line पर आ जाओ नीचे, रेड कलर की मेरी मार्किंग देखो, ऑन the, यहाँ से आप लिखेंगे, ये पूरा लिखेंगे मोड़ तक, ठीक है। एक एक फुल स्टॉप तक आप एक एक पॉइंट बना के लिख सकते हैं। यहाँ से लेके यहाँ तक आंसर है 3.1 का। Second, we should fight communalism with all our strength, ये आंसर पेज नंबर 13 पर है। ये पैराग्राफ देखो, ट्रस्ट बिटवीन पीपल, यहाँ से लिखेंगे आप, फुल पैराग्राफ आपको लिखना है यहाँ तक, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक आप लिखेंगे, 3.2 का आंसर है ये, ठीक है। अभी लास्ट क्वेश्चन बचता है आपका, राइट द फुल फॉर्म। ये तीनों के फुल फॉर्म बता रही हूँ अभी। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. अब ये फुल फॉर्म लिख लो आप, ठीक है।